दोस्तों मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग किसी भी vi SIM का कॉल डिटेल कैसे निकाल सकते हैं। जी हां दोस्तों, आप लोग बहुत ही आसानी से किसी भी vi SIM का कॉल डिटेल निकाल सकते हैं। जैसे जैसे मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, आप लोग सेम टू सेम वही ट्रिक फॉलो करके किसी भी vi SIM का कॉल डिटेल निकाल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग बिना टाइम गए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप लोगों के मोबाइल में vi app होना चाहिए, ठीक है। अगर आप लोगों के मोबाइल में vi app नहीं है तो आप लोगों को प्ले स्टोर से vi app को इंस्टॉल कर लेना है। Vi app install करने के बाद आप लोगों को vi app में लॉगिन हो जाना है नंबर डाल करके, ठीक है। और यहाँ पे आप लोगों को वही नंबर डालना है जो नंबर का आप लोग कॉल डिटेल निकालना चाहते हैं, call history निकालना चाहते हैं, वही नंबर आप लोगों को डाल करके यहाँ पे लॉगिन करना है, ठीक है। तो उसके बाद लॉगिन होने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे नीचे my account में क्लिक कर देना है, ठीक है। My account में क्लिक करने के बाद आप लोगों को व्यू प्रोफाइल में क्लिक कर देना है। व्यू प्रोफाइल में क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओ टी पी आएगा, ठीक है। आप लोगों को ओ टी पी डाल देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे ओ टी पी डाल देते हैं। ओ टी पी डालने के बाद वेरीफाई कर देना है। तो यहाँ पे जो है कुछ इस टाइप का इंटरफेस आप लोगों के सामने खुल करके आ जाएगा। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे दोस्तों देखना है कि ईमेल आईडी आप लोगों का ऐड है कि नहीं, ठीक है। आप लोगों का ईमेल आईडी यहाँ पे ऐड होना चाहिए। अगर आप लोगों के vi SIM में यहाँ पे vi app में ईमेल आईडी ऐड नहीं है तो आप लोगों को सबसे पहले यहाँ पे ईमेल आईडी ऐड करना है। और ईमेल आईडी ऐड आप लोगों का जो है हो सकता है दो तीन घंटे में हो जाए या फिर एक दिन लगे, आप लोगों का जो है टाइम लग सकता है, ठीक है। एक दो घंटे या फिर एक दिन भी लग सकता है। तो आप लोगों को यहाँ पे सबसे पहले ईमेल आईडी ऐड होने देना है, ठीक है। ईमेल आईडी जब ऐड हो जाएगा तब आप लोगों को क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है। तो ईमेल आईडी ऐड होने के बाद आप लोगों को यहाँ पे आ जाना है ये वाला पेज में, उस वो वाला वो वाला पेज से बैक आ जाना है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे एक्टिव पैक्स एंड बेनिफिट्स इसमें क्लिक कर देना है, ठीक है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ इस टाइप का इंटरफेस खुल के आएगा। तो आप लोगों को यहाँ पे व्यू रिचार्ज हिस्ट्री, ठीक है, व्यू रिचार्ज हिस्ट्री में क्लिक कर देना है। इसमें जैसे ही आप लोग इसमें क्लिक करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो है आप लोगों को आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा प्रीपेड बिल, ठीक है, प्रीपेड बिल लिखा हुआ आ जाएगा। और यहाँ पे जो है ईमेल बिल लिखा हुआ आ जाएगा। तो आप लोगों को ईमेल बिल में क्लिक कर देना है। ईमेल बिल में क्लिक करने के बाद आप लोगों को पूछा जाएगा कि आप लोग जो है कितने मंथ का call history निकालना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे छः महीने का call history निकालना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पे सारे पे टिक कर देता हूँ। उसके बाद जो है ईमेल बिल में क्लिक कर देना है नीचे। तो फाइनली दोस्तों आप लोगों के ईमेल आईडी में call history जो है सेंड कर दिया जाएगा। जो आप लोग ईमेल आईडी ऐड किए होंगे वही ईमेल आईडी में आप लोगों का जो है call history आ जाएगा। हो सकता है एक दो घंटे में आ जाएगा, आप लोगों को थोड़ा सा वेट कर लेना।
तो उसके बाद दोस्तों आप लोगों को अपना ईमेल आईडी ओपन करना है। ईमेल आईडी आप लोग जैसे ही ओपन करेंगे तो यहाँ पे जो है ई बिल नाम से एक मेल आया होगा, ठीक है। ई बिल नाम से एक मेल आया होगा, आप लोगों को मेल को ओपन कर लेना है। मेल ओपन करने के बाद जो है स्क्रॉल करके सबसे नीचे आ जाना है, स्क्रॉल करके सबसे नीचे आ जाना है। और यहाँ पे आप लोगों को एक पीडीएफ दिखाई देगा, आप लोगों को पीडीएफ अपने मोबाइल में डाउनलोड कर लेना है।
पी डी एफ डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। पासवर्ड मांगेगा तो आप लोगों को स्मॉल लेटर में अपना नाम का दो अक्षर लिखना है, ठीक है। अपने नाम का दो अक्षर लिखना है स्मॉल लेटर में, और अपने नंबर का, अपने मोबाइल नंबर का लास्ट वाला फोर डिजिट आप लोगों को डाल देना है और ओपन में क्लिक कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है फाइनली आप लोगों का call history निकल जाएगा। आप लोग इसी तरीके से we I SIM का call history आप लोग निकाल सकते हैं।